देश वासियों पर पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत का बोच कम करने के लिए केंद्र सरकार ने एक्साइज जूटी में कमी की थी, पिछले नमेंबर मेने में कम की थी। केंद्र सरकार ने राज्यों से भी आगरत किया था कि वो अपने यहां टैक्स कम करें और यह बेनिफिट नागरीकों को ट्रांसपर करें। इसके बाद कुछ राज्यों ने तो बारत सरकार की इस भावना के अनुरूप यहां टैक्स कम कर दिया, लेकिन कुछ राज्यों द्वारा अपने राज्य के लोगों को इसका कोई लाप नहीं दिया गया। इस वज़े से पैट्रोल डीजल की कीमत इन राज्यों में अब भी दूसरों के मुकामले कहीं ज़्यादा है। यह एक तरह से इन राज्यों के लोगों के साथ अन्याय तो है ही, साथ ही पडोसी राज्यों को भी नुक्षान पहुचाता है। स्वाभाविक है कि जो राज टैक्स में कटोती करते हैं, उन्हें राज्यस्व की हानी होती है। जैसे अगर करनाटका ने टैक्स में कटोती नहीं की होती, तो उसे इन छे महिनों में पांच हजार करोड़ रुपे से जादा का राज्यस्व मिलता। गुजरात ने भी टैक्स कम नहीं किया होता, तो उसे भी साड़े तीन चार हजार करोड़ रुपे से जादा का राज्यस्व और मिलता। लेकिन ऐसे कुछ राज्यों ने अपने नागरीकों की भलाई के लिए अपने नागरीकों को तक्लीव नहीं इसलिए अपने वेट में टैक्स में कमी की पॉजिटिव कदम उठाए। वही गुजरात और करनाटा के पडोसी राज्यों ने टैक्स में कमी न करके इन शे महिनों में साड़े तीन हजार करोड़ रुपे से लेकर के पांच साड़े पांच हजार करोड़ रुपे तक अतिरिक्त राज्यस्व कमा लिया। जैसा हम जानते हैं कि पिछले साल नवेंबर मेहने में वैट कम करने की बात की थी, सबको मैंने प्रार्थना की थी, लेकिन कई राज्यों मैं यहां किसी के आलोचना नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपसे प्रार्थना कर रहा हूँ, आपके राज्यों के नागरिकों की ब नहाराष्ट्र, पस्चिममंगाल, तेलंगना, आंदरपदेश, तमिलनाडू, केरला, जार्खन, किसेने किसी कारण से उन्होंने इस बात को नहीं माना और उनके राज्य को नागरीकों को बोज कंटीरू रहा। मैं इस बात में नहीं जाऊंगा कि इस दोरान इन राज्यों ने कितना रेवन्यू कमाया। लेकिन अब आप से मेरी प्राथना है कि देश हित में आप पिछले नमंबर में जो करना था छे महने डीले हो चुका है अब भी आप अपने राज्य के नागरीकों को बैट कम करके इसका benefit पहुँचाईए। आप सब जानते हैं कि बारत सरकार के पास जो revenue आता है उसका 42% तो राज्यों के ही पास चला जाता है। मेरा सभी राज्यों से आग रहे हैं कि वैस्वीक संकट के इस समय में कोपरेटिव फेडरलिजम की भावना पर चलते हुए एक टीम के रुक में हम सब मिलके काम करें। अब मैं कई विशे हैं बारी की मैं नहीं जा रहा हूँ जैसे फर्टिलाइजर। आज हम तो फर्टिलाइजर दुनिया की देशों पर dependent हैं। कितना बड़ा संकट आया है। लगातार अनेक गुना सबसीड़ी पड़ रही है। हम किसानों पर बहुत ट्रांस्पर नहीं करना चाहते। अब ऐसे संकट जेलने पड़ रहे हैं तब मैं आप सबसे आगर करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ कि आप अपने राज्य, अपने पडोसी राज्य, सभी देश वाच्यों के हित्में उसकी सर्वच्चे मैं एक और उधार देता हूँ, अब नवंबर में जो करना था नहीं किया, इसलिए पिछली सहमें इने में क्या हुआ है, आज चेन्नई में तमिल नाडू में पैट्रोल करीब 111 रुपया के पास है, जयवपूर में 118 से भी जादा है, हाइदराबाद में 119 से जादा है, क मुंबई में 120 से जादा है, और जिनोंने कटो थी कि मुंबई के ही बगल में दीवदमण में 102 रुपया है, मुंबई में 120, बगल में दीवदमण में 102 रुपया, अब कोड़कत्ता में 115, लखनव में 105, हाइदराबाद में 120 करीब-करीब, जम्मू में 106, जैपूर में 118, गुहाटी में 105, गुर्गाउं में 105 है, देरादुन छोटा राज्य हमारा उतराख़, 103 लुट गया है, मैं आपसे आग्रह करता हूँ, कि आप 6 महिने बले, जो कुछ भी आपका रेविन्यू बढ़ा, आपके राज्य के काम आएगा, लेकिन अब पूरे देश में, आप सहयोग किजिए, ये मेरी आपको विशेष्प्रार्थना है आग्